नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोनिका और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार सी रेसिपी को। वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आएगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे रहे हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे कच्चे चावल लिए हैं। एक कटोरी कच्चे चावल लिए थे मैंने, जिसे मैंने दो घंटे के लिए सोक कर लिया था। अच्छे से धोने के बाद हम इसे सोक करेंगे दो पानी से। इसे सोक किए हुए दो घंटे हो गए हैं तो चलिए इसे पीस लेते हैं। इसका पहले सारा पानी निकाल लेंगे हम। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे हमारे चावलों को। हल्का फुल्का सा पानी रह जाए कोई बात नहीं, क्योंकि इसे पीसने के लिए हल्का सा पानी हमें डालना ही पड़ेगा। तो इस वजह से मैंने इसमें हल्का सा पानी छोड़ दिया है। सारे चावलों को इसमें ऐड कर लेंगे और हल्का सा पानी ऐड कर देंगे फिर से, और इसका एक बिल्कुल बारीक सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हमने इसका बिल्कुल बारीक सा महीन सा पेस्ट तैयार कर लेना है। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे दही। एक कटोरी दही ली है मैंने यहाँ पे। दही बहुत ज़्यादा खट्टी भी नहीं होनी चाहिए गाइस, वरना हमारा नाश्ता अच्छा नहीं बनेगा। अब इसे भी हम अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं। ये चावलों को जितना अच्छे से हम ब्लेंड करेंगे ये उतना ही फुला फुला बनेगा, इसलिए मैंने दही बाद में ऐड की है। तो चलिए इसे बाउल में ऐड कर लेते हैं। अब कंसिस्टेंसी देख लीजिए, इससे ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, इसलिए पानी बहुत ध्यान से ऐड कीजिएगा, नहीं तो बिल्कुल पतला सा बैटर हो जाएगा हमारा। अब इसके बाद हमने इसमें ऐड कर दी है सूजी। हाफ़ कटोरी मैंने यहाँ पे सूजी ऐड की है। जिस कटोरी से मैंने चावल लिए थे उसी कटोरी से मैंने हाफ़ कटोरी सूजी ऐड कर दी है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सूजी को फूलने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है। जैसे आप देख रहे हो बैटर हमारा लिक्विड ही है, ये गाढ़ा हो जाएगा जब हमारी सूजी फूल जाएगी। तो सूजी को फूलने के लिए कम से कम दस मिनट का रेस्ट तो ज़रूरी है, तो इसे दस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं। दस मिनट के बाद हम चेक करेंगे हमारा ये जो बैटर है, आप देख सकते हैं थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है ये पहले से। बस इतनी ही कंसिस्टेंसी चाहिए हमें, इससे ज़्यादा पतला या मोटा नहीं होना चाहिए। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसे फिर से। अब इसके बाद हम इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे एक इंच का अदरक का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च को छोटा छोटा कट करके ले लिया है। आप चाहो तो छोटे छोटे पीसेस में अदरक को कट कर सकते हो। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे नमक। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आप रख लीजिएगा। कुछ लोग ज़्यादा खाना पसंद करते हैं नमक और कुछ लोग बिल्कुल कम नमक खाते हैं, तो इसलिए मैं नमक की क्वांटिटी नहीं बता रही हूँ। नमक आप अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। तो चलिए इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो इस तरीके की होनी चाहिए। अगर पतला हो तो थोड़ी सी सूजी और ऐड कर लीजिएगा। अब इसमें हम हल्का सा तड़का लगाएंगे राई और जीरे का। तो मैंने ऑयल में राई और जीरा ऐड कर दिया है। चटकने के बाद हमने इसके अंदर उसको ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सारी चीज़ों को। आप यहाँ पे ऑयल कम से कम भी यूज़ कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैंने दो चम्मच ऐड किया है ऑयल, आप चाहो तो एक चम्मच में भी ये तड़का लगा सकते हो। अब हम एक बर्तन ले लेंगे, उसे अच्छे से हमने ऑयल से ग्रीस करना है, क्योंकि हम हमारा नाश्ता इसके अंदर ही बनाने वाले हैं। इस वजह से इसे ग्रीस करना बहुत ज़रूरी है ताकि हमारा नाश्ता आसानी से निकल आए इसके अंदर से। मैं हार्ट शेप में ले रही हूँ, आप कोई भी शेप का ले सकते हो, ज़रूरी नहीं है इसी शेप का बर्तन लेना है आपने। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे इनो। एक पूरा पाउच मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी, जिससे हमारा खाना फ्लफ़ी फ्लफ़ी बनेगा। तो इसके अगर आपके पास इनो नहीं होगी तो आप यहाँ पे बेकिंग पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो। वन टीस्पून ऐड कर दीजिएगा, बहुत अच्छा नाश्ता बनेगा ये। इनो डालने के बाद इसे बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, बहुत हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। और जो हमने ग्रीस किया हुआ बर्तन था उसके अंदर ऐड कर देंगे। अभी मैं इसमें आधा ही नाश्ता ऐड कर रही हूँ, आधा मैं दूसरी बार में बनाऊँगी। आप जितना बनाना हो उतने में ही इनो ऐड कीजिएगा, बाकी इनो बाद में ऐड कीजिएगा। थोड़ा सा हम इसे स्प्रिंकल कर देंगे रेड चिली पाउडर से। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो ऐड कर सकते हो, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हो। पानी मैंने गर्म होने को रखा हुआ था, तो चलिए इसे इसके अंदर प्लेस कर देते हैं और स्टीम करने के लिए छोड़ देंगे। इसे स्टीम करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ पंद्रह मिनट ही काफ़ी है। पंद्रह मिनट के बाद हम इसे चेक कर लेंगे हमारा नाश्ता अच्छे से कुक हुआ है या नहीं। टूथपिक की मदद से चेक करेंगे। अगर टूथपिक में कुछ लग के आएगा, इसका मतलब है कि हमारा नाश्ता भी पका नहीं है, तो इसे दो चार मिनट के लिए और कुक कर लीजिएगा ढक के। हमारी टूथपिक क्लियर आई है तो इसका मतलब हमारा नाश्ता बन चुका है। इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ही डीमोल्ड कीजिएगा, वरना ये नाश्ता टूट जाएगा। ये बहुत ज़रूरी टिप है। ऐसा कोई भी आप नाश्ता बनाते हो स्टीम करके तो उसे हल्का ठंडा होने के बाद ही डीमोल्ड करना चाहिए, और नहीं तो वो टूट जाता है। तो चलिए पहले मैं इसकी साइड्स छुड़ा लेती हूँ चाकू की मदद से, फिर एक प्लेट की मदद से इस तरीके से हम इसे निकालेंगे ताकि हमारा ये जो नाश्ता है बिल्कुल भी ना टूटे, जैसा बना है वैसा ही निकल के आ जाए। हल्का सा डैप करेंगे। ये देखिए हमारा नाश्ता जो है कितने अच्छे से बना है और बहुत ही इजीली निकल भी गया है। तो अच्छे से ग्रीस कीजिएगा, ये टिप ज़रूरी है। इसके बाद एक और प्लेट लेके हमने उसे सीधा कर लिया है। देखिए कितना अच्छा बना है हमारा नाश्ता।
खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। इसे हम गार्निश कर लेंगे धनिया पत्ती से, बिल्कुल बारीक कट करके, और कट करेंगे और इसे ग्रीन चटनी के साथ, रेड केचप के साथ इंजॉय करेंगे। बहुत ही हल्का फुल्का नाश्ता है। जब आपका रोटी सब्ज़ी बनाने का मन ना हो, इसे बनाइए, खाइए। बहुत ही इजीली बन जाता है और बहुत हेल्दी भी है। बहुत ज़्यादा डीप फ्राई तला भुना नहीं है ये। इसे बनाइए, इंजॉय कीजिए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। I hope आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.